Hello cyber worms, welcome back. मैं हूं अनिल यादव और आप देख रहे हैं नीट रूट्स। और आज की इस वीडियो के अंदर हम देखने वाले हैं कि कैसे आप काली लिनक्स के अंदर जो भी टूल्स हैं इंफॉर्मेशन गैदरिंग के अंदर उसको कैसे आप यूज कर सकते हैं। तो जैसे कि मैंने आपको पहले ही बता रखा है कि जहाँ पर अगर आप इंफॉर्मेशन गैदरिंग अच्छे से परफॉर्म करते हैं तो अबाउट 40% आप ethical hacking कंप्लीट कर लेते हैं। तो जिसके लिए हम यहाँ पर बहुत सारे टूल्स का यूज करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे पास बहुत सारे सेक्शंस है, जैसे कि information gathering, vulnerability analysis, web application analysis. तो यहाँ पर आज हम जानने वाले हैं कि कैसे आप इंफॉर्मेशन गैदरिंग के अंदर जो भी टूल्स है उसको यूज कर सकते हैं। तो उसके लिए हम यहाँ पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे पास बहुत सारे और सब सेक्शंस है, जिसके अंदर आप स्टार्टिंग में देखेंगे dns analysis. तो इसके अंदर भी आपको तीन टूल्स दिख जाएंगी। तो इसको कैसे यूज करना है उसके बारे में हम प्रैक्टिकली जानेंगे, बट उससे पहले हम जान लेते हैं कि आखिर DNS क्या है और ये कैसे वर्क करती है। तो जिसके लिए हम अब मूव करने वाले हैं अपने स्लाइड के ऊपर, और आप वहां पर उसको ध्यान से देखिएगा, तभी आप इन सारे टूल्स को अच्छे से यूज कर सकेंगे। सो गाइस, यहाँ पर आप देख सकते हैं आखिर DNS Server होता क्या है और ये कैसे वर्क करता है, इसको हम अब एक्सप्लेन करने वाले हैं। तो DNS Server का मतलब होता है Domain Name Server, जिसकी मदद से आप जो भी वेबसाइट्स होती हैं उनकी रिक्वेस्ट की रिस्पॉन्स पाते हैं। तो यहाँ पर आप जैसे कि देख सकते हैं जो यूजर होते हैं वो सिंपली जब गूगल डॉट कॉम लिखकर रिक्वेस्ट सेंड करते हैं तो वो वेब सर्वर या फिर DNS Server पर जाकर उसकी रिस्पॉन्स के लिए वहाँ पर डेटा कलेक्ट करती है। बट इंटरनेट डोमेन नेम को रिकॉग्नाइज नहीं करता है। जैसे कि अगर आप गूगल डॉट कॉम सर्च कर रहे हैं तो वो गूगल डॉट कॉम को अच्छे से, लाइक जैसे कि मान लो कंप्यूटर 10101 पर काम करता है, इसी तरह से वेब सर्वर्स आईपी एड्रेस पर काम करती है। तो जिससे आप समझ सकते हैं कि अगर आप Google dot com domain name से सर्च कर रहे हैं तो वो डायरेक्टली आपको उसकी रिजल्ट नहीं देती है, वो पहले वेब सर्वर पर जाती है और वहां से जो डोमेन नेम है वो आईपी एड्रेस में चेंज होती है। उसके बाद फिर आपको डेटा पर ट्रांसफर किया जाता है, जिससे आप उसका एक्सेस पा सकते हैं। तो अब जान लेते हैं कि आखिर ये काम कैसे करता है। तो जैसे कि ये पीसी है और यहाँ पर ये DNS Server है। तो यहाँ से जैसे ही आप रिक्वेस्ट सेंड करते हैं उसके बाद ये लोकल होस्ट पर जाती है या फिर जो वेब सर्वर होस्ट है उसके अंदर जाती है आईपी एड्रेस की फॉर्म में, और फिर यहाँ पर आपको डेटा रेस्पॉन्स के रूप में शेयर होती है, जिससे आप यहाँ पर पीसी के अंदर एक्सेस पाते हैं और उसको यूज कर सकते हैं। और अब जान लेते हैं कि आखिर ये काम कैसे करता है। तो जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इसमें बहुत सारे फेज होते हैं, बट इसको आप सब डोमेन्स की तरह मत लीजिएगा, ये, ये एक तरह की पैटर्न में काम करता है। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं जो क्लाइंट होते हैं वो डोमेन नेम को सर्च इंजन पर टाइप करके सेंड करते हैं और फिर वो डीएनएस रिकर्सिव रिसॉल्वर के पास आती है, जहां पर ये डोमेन नेम को कलेक्ट करता है और उसको डीएनएस रूट नेम सर्वर पर ट्रांसफर कर देता है। और डीएनएस रूट नेम सर्वर का काम होता है उस डोमेन नेम को आईपी एड्रेस में चेंज करना और उसको चेंज करके डीएनएस टीएलडी नेम सर्वर पर ट्रांसफर करना। और जहां पर डीएनएस टीएलडी नेम सर्वर का काम होता है, जो डोमेन नेम है जिसको डीएनएस रूट नेम सर्वर ने आईपी एड्रेस में चेंज किया है, उसको वो होल पूरे इंटरनेट के ऊपर सर्च करता है और फिर उसको ट्रांसफ़र कर देता है ऑथोरेटिव नेम सर्वर के अंदर, जहां से आपको डेटा ट्रांसफ़र होती है। इसी तरह से ये सभी काम करते हैं। तो इसको आप फिर से हम रिपीट कर लेते हैं। सबसे पहले क्लाइंट डोमेन नेम सर्च करते हैं, उसके बाद वो डीएनएस रिकर्सिव कलेक्ट करती है और ट्रांसफ़र कर देती है डीएनएस रूट नेम सर्वर के ऊपर, जो कि उस डोमेन नेम को आईपी एड्रेस में चेंज करती है और फिर उसको ट्रांसफ़र करती है डीएनएस टीएलडी नेम सर्वर के ऊपर। और फिर इसका काम होता है सभी जगहों से उसको सर्च करके निकालना। जैसे कि आप गूगल डॉट कॉम सर्च कर रहे हैं तो उसकी आईपी एड्रेस पाने के बाद ये होल इंटरनेट पर उसको सर्च करेगा और फिर उसको ऑथोरेटिव नेम सर्वर के ऊपर डाल देगा, जहां से सारी डेटा आपको डायरेक्टली मिल पाती है। तो I hope आप समझ गए होंगे कि आखिर डीएनएस होती क्या है और ये कैसे वर्क करती है। और अब हम मूव करने वाले हैं DNS record के ऊपर, जहां पर हम जानेंगे कि कैसे DNS record यूज होती है और ये आखिर है क्या। तो यहाँ पर आप DNS record की टाइप्स देख सकते हैं, जैसे कि ए और फिर फोर ए और फिर C name, M X, N S. तो इन सब का काम अलग-अलग होता है। जैसे कि जो ए है वो एड्रेस रिकॉर्ड करता है आई पी वी फोर का। अब आई पी एड्रेस क्या है? आईपी एड्रेस एक तरह का एड्रेस होता है जो कि सभी डिवाइसेस को लेना पड़ता है इंटरनेट से कनेक्शन लेने के लिए। सिंपली इसको समझिए कि अगर किसी डिवाइस को कनेक्शन चाहिए इंटरनेट से तो उनको एक एड्रेस मिलती है जिसको हम आईपी एड्रेस बोलते हैं। इसी तरह से ये जो फोर ए है ये आई पी वी सिक्स को रिकॉर्ड करती है। और इन दोनों में डिफरेंस ये है कि आई पी वी फोर कुछ स्पेसिफिक नंबर तक ही सीमित है, बट जो आई पी वी सिक्स है वो मिलियंस ऑफ रिकॉर्ड्स को रख सकती है या फिर मिलियंस ऑफ डोमेन्स को कलेक्ट कर सकती है। और फिर हम देख लेते हैं सी नेम को। सी नेम का काम होता है जो भी हम डोमेन्स देते हैं उनके अंदर जितने भी सब डोमेन्स हैं उनको कलेक्ट करना होता है और फिर उसको यूजर के पास सेंड करना होता है। और अब मैं इन सभी चीज़ों को आपको सिंपली समझा देता हूँ कि कैसे आखिर ये डीएनएस सर्वर रिकॉर्ड काम करता है। तो जैसे कि आप लैपटॉप या फिर मोबाइल फ़ोन यूज करते हैं तो वहाँ पर आपको फोल्डर्स मिल जाते हैं, जैसे कि मान लो वीडियो, ऑडियो और फिर डॉक्यूमेंट्स की। और आप जैसे ही उसको ओपन करते हैं तो वहाँ पर जितनी भी फाइल्स हैं या फिर डॉक्यूमेंट्स जो, जो भी वहाँ पर डेटा है वो आपको शो हो जाती है। इसी तरह से DNS record types भी काम करती है। ये इनके फोल्डर्स है जहां पर आप इनको ओपन करके यहां पर चेक कर सकते हैं कि आखिर इसके अंदर कौन सी डेटा है। तो इसको आप अपने लैपटॉप और मोबाइल फ़ोन की फोल्डर से कंपेयर करके समझ सकते हैं कि कैसे ये सभी चीज़ें काम करती है। तो वहाँ पर जैसे कि ऑडियो में सिर्फ आपको ऑडियो मिल जाती है और फिर वीडियो के अंदर सिर्फ आपको वीडियो कंटेंट ही मिलती है। तो इसी तरह से यहाँ पर आप ए के अंदर आई पी वी फोर की सभी रिकॉर्ड देख सकते हैं और इसी तरह से फोर ए के अंदर आई पी वी सिक्स की जितनी भी रिकॉर्ड है वो सभी चीज़ें देख सकते हैं। इसी तरह से सी नेम जितने भी सब डोमेन्स हैं उनकी रिकॉर्ड कलेक्ट करता है। और फिर हम जान लेते हैं एम एक्स मेल एक्सचेंजर रिकॉर्ड के बारे में। तो इसको समझने के लिए आपको समझना पड़ेगा कि आखिर मेल काम कैसे करता है। तो जैसे कि मान लो ये मैं हूँ और ये मेरा फ्रेंड है और फिर मुझे इसको मेल सेंड करना है, तो मैं कैसे करूँगा। तो सबसे पहले यहाँ पर दोनों के डिवाइस में मेल सेंड करने के लिए एप्लीकेशन नेसेसरी होती है। तो इसके लिए हमारे पास एक एप्लीकेशन है और फिर हम यहाँ पर मेल को टाइप करके सेंड करते हैं, जो कि हमारे मेल सर्वर पर जाकर स्टोर होती है। और ये मेरा मेल सर्वर है जहां पर मैंने मेल सेंड कर रखा है और फिर ये मेल सर्वर इसको ट्रांसफर करता है मेरे फ्रेंड के मेल सर्वर के ऊपर, जहां पर ये सभी डेटा को कलेक्ट करके सेंड करता है मेरे फ्रेंड के मेल एप्लीकेशन के ऊपर, जिससे वो उसको शो होता है। तो इसको सिंपली समझिए, यहाँ से मैंने मेल को लिखा और फिर ये मेरे मेल सर्वर पर स्टोर हुआ और फिर ये यहाँ से ट्रांसफर होता है मेरे फ्रेंड के एप्लीकेशन के ऊपर। तो इस तरह से एमएक्स रिकॉर्ड काम करती है। और अब जान लेते हैं एनएस नेम सर्वर रिकॉर्ड के बारे में। तो जैसे कि आप लोग जानते हैं कि पूरे वर्ल्ड में सिर्फ एक नेम सर्वर तो है नहीं, या फिर सिर्फ एक DNS तो है नहीं जहां पर हम सारे डेटा को चेक कर सकते हैं या फिर उसको रिकॉर्ड करके रख सकते हैं। पूरे वर्ल्ड के अंदर बहुत सारे मिलियंस ऑफ रिकॉर्ड्स हैं या फिर बहुत सारे मिलियंस ऑफ DNS सर्वर्स हैं जिसमें डेटा स्टोर होती है। तो एनएस रिकॉर्ड का काम क्या होता है कि जो भी DNS सर्वर है उसकी डेटा को आईपी एड्रेस में चेंज करके होम डेटा को हमें प्रोवाइड कर देता है। सो गाइस, ये था हमारा आज का सेशन जिसके अंदर हमने देखा कि कैसे DNS काम करती है या फिर DNS क्या है, और फिर हमने देखा कि DNS record क्या होती है और उसको कैसे स्टोर करते हैं और उसको कैसे हम समझ सकते हैं। और अब हम मूव करते हैं अपने काली मशीन के ऊपर। तो यहाँ पर आप जैसे कि देख सकते हैं जो हमने इंफॉर्मेशन गैदरिंग के अंदर dns analysis के अंदर जो तीन टूल्स हैं उसके लिए हमने जो DNS का कंसेप्ट था उसको क्लियर किया है और अगली वीडियो में हम इन्हीं टूल्स को कैसे प्रैक्टिकली यूज कर सकते हैं उसके बारे में प्रैक्टिकली जानने वाले हैं। Till then stay safe, stay secure, thank you.